गुर्द्यों डॉक्टर द्रश्टी जेन उदेपूर से असिरवात की आकांग्छी है उनकी फाइनल गयर के एकजाम चल रही है और वो पूछ रही है कि ज्ञान की प्राप्ती के दो स्रोत हैं विद्या और सिक्षा गुर्द्यों दोनों में क्या अंतर है बहुत अंतर है वि जिससे सीख मिले वो सिक्षा और विद्या दो अर्थ में होती है विद्या एक लबधी के रूप में भी होती है एक सक्ती के रूप में भी होती है और विद्या एक कला गुन की प्राप्ती के रूप में भी होती है लोक में अनेक प्रकार की विद्याएं हैं प्रशिद्ध ह होते हैं वो विद्याधरन करते हैं 14 महा विद्याएं हमारे हाँ प्रशिद्ध हैं अनेक प्रकार की विद्या जो एक प्रकार की मन तर्ट अन्तर से संबध होती है वो भी विद्या आती है सामान रूफ से विद्या जो हम लोग एक विद्या थी के अर्थ में लेते हैं, जो ग्रहन किया जाए, तो उसको हम विद्या कहते हैं, जो हमारे अभ्यास से आती है, अभ्यास सारिनी विद्या, बुध्धी, करमानुशारिनी, हम जितना अभ्यास करेंगे, हमारे ग्यान में उतना निखा रहाएगा, लेकिन सिक्षा है सीख, कोई इविक्ति, खूब बिद्या आर्जन कर ले, पर सीख ले ये कोई जरूरी नहीं, हमारे लिए बड़े बड़े ग्रंथों से, जो सिक्षा नहीं मिलती, बड़े बड़े ग्रंथों के अध्यन से ग्यान मिल जाएगा, बिद्या मिल जाएगा, लेकिन सीख एक छोटे से वाक आते पर चल रहे थे, तो चलते चलते लोगों ने भटका दिया था, चलना था 14 किलोमेटर और लगभग 22-23 किलोमेटर की यात्रा, चलते चलते ठक गए, जंगल का रास्ता था, एक किसान भाई मिला, उसे पुछे भाई, हमें अमुग जाना है, कितनी दूर है, उसने अमुग जा राफी चलना हो गया था, बहिए देखो दिन चिप्ते तक चलते पहुच जाएंगी ने, ने, पहुच जाओगे, पिर मन में आक उलता देखो रात में रात तो नहीं हो जाएगी रात थंड का समय था, हम लोग रात में चलते ने, ने, आप पहुच जाओगे, फिर बोले तुम सही बोल रहे ना आज तक गित्ते बोले सब भठकाते रहे हैं। हाँ बबाबा हम सही बोल रहे हैं आप पहुंच जाओगे। फिर थोड़ी देर आगे गए और बोले भीया देखो पहुंच तो जाएंगे ना। बोला दोनों हाथ जोड़े और उसने बुंदेल खंडी में कहा महराज रस्ता निगवे से कटत बातों से नहीं। बड़े गरंथों से सीखने में जीवन बीच जाता है वो बात इस अनपड़क किसान के एक वाक्य ने हमें सिखा दिया। समझ गये हैं तो ये सीख है ये सीखशा है दोनों को अलग-अलग संदर में भी देखा जा सकते।